नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर।
खबर बीगोद से, जहां स्थानीय दशहरा मैदान पर निरंकारी सत्संग मंगलवार रात्रि सात बजे से नौ बजे तक आयोजित हुआ। निरंकारी सत्संग में भक्तों एवं संतों ने भक्ति में भजनों एवं प्रार्थना का गायन किया। भीलवाड़ा के जोनल इंचार्ज जगपाल सिंह एवं क्षेत्रीय सत्संग आयोजकों ने आगंतुक भक्तों की अगवानी कर आदर सत्कार एवं सम्मान किया। सत्संग में भीलवाड़ा के जगपाल सिंह ने श्रोताओं को निरंकारी सत्संग का मुख्य उद्देश्य बताते हुए ईश्वर को निराकार मानकर निरंकारी पथ पर चलकर आध्यात्मिक ज्ञान बढ़ाने हेतु प्रेरित किया। दिल्ली के मेंबर इंचार्ज राकेश मुटरेजा ने मीठे बोल से राग द्वेष को मिटाकर मन के भाव को आध्यात्मिकता से जोड़कर सभी की भलाई करने, छुआछूत ऊंच नीच के भाव मिटाकर मानव को एक समझकर सभी को भलाई करने हेतु प्रेरित किया। प्रत्येक आत्मा में ईश्वर का वास होता है, हर एक की अंतरात्मा में ईश्वर समाया है। जैसे दृष्टि वैसे सृष्टि होती है। विचार बदलेंगे, मानव के भाव बदलेंगे। अपना आकलन स्वयं करें, अच्छे भाव रखें, स्वयं के साथ दूसरों के लिए भी भलाई की अरदास करें। दृष्टि और दृष्टिकोण पवित्र बनाएं, अपनेपन को महसूस करें। परमात्मा सबको देख रहा है। सोच बदले, मन की यात्रा को अंतर्मुखी करे। विभिन्न कथानकों एवं उदाहरणों से मानव सेवा कर अपना मानव जीवन सफल बनाने हेतु प्रेरित किया। बताया कि निरंकारी मिशन की देश में 5000 शाखाएं संचालित है, जो देश भर में आध्यात्मिक ज्ञान के प्रचार प्रसार में संलग्न है। निरंकारी सत्संग का प्रचार प्रसार कार्य वर्तमान में सदगुरु माता जी महाराज सुदीक्षा के निर्देशानुसार चल रहा है। देश की आजादी के पहले ही निरंकारी सत्संग के माध्यम से आध्यात्मिक ज्ञान का प्रचार प्रसार कर मानव मात्र को सेवा भाव की ओर अग्रसर कर स्वर्गीय कल्याण करने हेतु मिशन द्वारा प्रेरित किया जा रहा है। क्षेत्रीय गांव काछौला, मांडलगढ़, खटवाड़ा, महुआ, मानपुरा, जुजवा, बीगोद सहित अनेक गांव के निरंकारी भक्त महिला पुरुषों ने सत्संग में भाग लिया। बताया कि आज बुधवार को मांडल में निरंकारी सत्संग का आयोजन है।